हे गाइस हेलो एवरीवन आज है सिक्स मार्च 2021 और अभी हम जैसे कि कल बात हो गई थी कि मैं मिडिवल इंडिया का एक वीडियो करूँगी। मैंने सोचा था ये मेरा लास्ट वीडियो होगा, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि मुझे अलग अलग जो दिल्ली सल्तनत में जो सुल्तान रहे, जो अलग अलग डायनेस्टीज़ रहीं, उनके बारे में सेपरेट सेपरेट वीडियो करना ही पड़ेगा। ठीक है? सोचा तो मैंने ये था, हालाँकि एक दिल्ली सल्तनत का कर भी चुकी हूँ वीडियो, लेकिन फिर भी डीप इंफॉर्मेशन के लिए और यूपीएससी सहित और एग्जामिनेशंस को क्रैक करने के लिए ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। आपको अपने बेनिफिट के लिए दो काम क्या करने हैं, रोज़ाना कहती हूँ, वो आपको याद रखना है। बाकी लाइक share comment करें बिना देरी के, क्योंकि बहुत डिटेल है तो इसलिए आज का टॉपिक ले लेते हैं और हम आज गुलाम वंश को पढ़ेंगे, ठीक है? किसको? गुलाम वंश को। तो बात करते हैं दिल्ली सल्तनत। एक क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आता है कि who was the founder of slave dynasty, यानी गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? तो आप क्या कहेंगे? कुतुबुद्दीन ऐबक। लेकिन अगर क्वेश्चन ये आए who was the founder of Delhi Sultanate, तो आप क्या कहेंगे? इल्तुतमिश। जी हाँ, ये गुलाम वंश के चार शासक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। कौन कौन से? पहले तो जानिए कि गुलाम वंश कब से कब तक था, तो 1206 से 1290 तक। उसके बाद कौन सा आया था? उसके बाद आया था खिलजी वंश, फिर आया था तिग, कौन सा खिलजी का? तुगलक वंश, मतलब गुलाम वंश के बाद कौन सा? खिलजी, और फिर तुगलक, और चौथा आया सैयद, और लास्ट था लोधी वंश। उसके बाद मुगल एम्पायर शुरू हो जाता है, ठीक है। ये पांच इस तरह से डायनेस्टीज आई थी, जिसमें आज हम गुलाम वंश की बात करेंगे और इसी के रूल के बारे में बात करेंगे। 1206 से 1290 तक ये शासन रहा। कौन सा? गुलाम वंश। तो who was the real founder of Delhi Sultanate, तो आप क्या कहेंगे? इल्तुतमिश। लेकिन अगर पूछा जाए who was the founder of slave dynasty, तो वो कहेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक। और real founder of Delhi Delhi Sultanate, real founder, याद ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन पे, who was the real founder of Delhi Sultanate. क्यों कह रही हूँ इल्तुत, इल्तुतमिश का नाम क्यों ले रही हूँ? इसका नाम पूरा था शमसुद्दीन इल्तुतमिश। क्या नाम था? शमसुद्दीन इल्तुतमिश। क्यों कह रही हूँ? क्योंकि इन्होंने लाहौर से राजधानी दिल्ली शिफ्ट कर ली थी। लाहौर से कहाँ शिफ्ट कर लिया था राजधानी को? दिल्ली। तो दिल्ली सल्तनत के जो वास्तविक शासक हैं वो कौन हुए? इल्तुतमिश हुए ना। तो क्वेश्चन कहीं से भी घुमा के पूछा जा सकता है।
देखिए, आपको एंशिएंट इंडिया पूरा पढ़ाया मैंने, पढ़ाया ना पूरा। उसके बाद जब मुस्लिम शासकों का आक्रमण हुआ भारत पर, तो पहले मुस्लिम रूलर तो नहीं कहेंगे उनको, आक्रमणकारी कहेंगे। किस, क्या कहेंगे? आक्रमणकारी, क्योंकि उन्होंने रूल नहीं किया था। तो वो कौन था? तो वो था, कौन रूलर था वो, सॉरी आक्रमणकारी था वो, तो वो आक्रमणकारी था मोहम्मद बिन कासिम, जो अरब देशों का, अरब देश का था, किसी अरब देश से था, और उसने भारत में सबसे पहले 712 ईस्वी के हिसाब से चले तो 712 ईस्वी में सिंध पे हमला किया था, और राजा दाहिर का तब शासन था, राजा दाहिर। 712 ईस्वी मोहम्मद बिन कासिम सिंध पे हमला किया, और ये मुसलमानों की तरफ से जो आक्रमण करने वाला था वो पहला आक्रमण करता था ये, ठीक है, याद रखना। उसके बाद थोड़ा सा जान लें, इसके बाद एक और इंसिडेंट होता है और वो है महमूद गजनबी या महमूद गजनी। महमूद गजनबी एक्चुअली और महमूद गजनी, गजनी जगह का नाम है, क्योंकि वो उस जगह से था इसलिए उसको गजनबी कहते हैं। इसका एक हज़ार से एक हज़ार सत्ताईस तक, इसके क्या एक हज़ार ईस्वी से एक हज़ार सत्ताईस तक सत्रह सेवनटीन आक्रमण हुए भारत पर। याद रखो, सत्रह बार लूटा इसने भारत को, ठीक है, मतलब आक्रमण किया तो जाहिर सी बात है माल भी लेके गया होगा, है ना, धन लूटा, धन ही तो लूटा, तो जाहिर जाहिर सी बात है, यही कहूँगी मैं। तो इसने एक हज़ार से एक हज़ार सत्ताईस तक जो सत्रह आक्रमण किए उसमें धन और जो भी कुछ पैसा वैसा, और ये तो पता ही है सबको, सोमनाथ मंदिर का वाकया तो पता ही है, ये तो हमने पढ़ाया है आपको मिडिवल इंडिया में। तो इसके बारे में तो इसने जो है खूब मतलब यहाँ से माल लूटा, ठीक है। एक हज़ार एक में वैसे इसने पहला, हाँ एक हज़ार में पहला आक्रमण जो किया था वो आज की डेट में मॉडर्न अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान कहलाता है ये, क्योंकि पहले एक ही कंट्री थी तो पाकिस्तान नहीं था, तो उस जगह पर किया था, ठीक है। जो आज की डेट का क्या है, आज की डेट में देखें तो मॉडर्न अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान था। और ये गजनी मैंने कहा जगह का नाम है, तो गजनी जगह का नाम है, तो गजनी का बारे, के बारे में बता दूँ कि ये अफ़गानिस्तान के काबुल के साउथ, यानी साउथ काबुल में एक जगह थी, जो वहाँ की राजधानी थी। कहाँ? दक्षिणी काबुल, जो काबुल अफ़गानिस्तान की राजधानी है, वहाँ पर ये जगह थी गजनी, और इसको कहते हैं महमूद गजनबी या महमूद गजनी। समझ में आ गई बात? ठीक है। तो इसने बहुत सारे आक्रमण किए, सत्रह आक्रमण हुए, जिसमें से एक सोमनाथ मंदिर जो गुजरात में है, वहाँ पर। और पहला मैंने कब बता दिया आपको? एक हज़ार में, और क्या वो भी बता दिया उसके बारे में। फिर उसके बाद इसने मुल्तान पे किया, है ना, भटिंडा पे किया, बहुत सारे इसी तरह से सत्रह आक्रमण एक हज़ार सत्ताईस तक इसके चले। तो क्वेश्चन यही आता है सोमनाथ मंदिर के बारे में, किसको किस, इसको लूटने वाला शासक या इस पर आक्रमण करने वाला शासक कौन था जिसने सोमनाथ टेंपल को लूटा था? तो यही था महमूद गजनबी या महमूद गजनी। उसके बाद बात आती है मोहम्मद गौरी की। मोहम्मद गौरी, अभी तो देखिए गुलाम वंश की स्थापना नहीं हुई है, लेकिन मोहम्मद गौरी के बारे में ये पहला तुर्क था जिसने शासक किया था। देखिए महमूद गजनबी ने शासन नहीं किया यहाँ पर, उसने आक्रमण किया था और लूटमार की थी, लेकिन मोहम्मद गौरी ने शासन किया था। ग्यारह सौ इक्यानवे, इलेवन नाइन्टी वन में तराइन का पहला युद्ध हुआ था। तराइन की पहली लड़ाई हुई थी और किससे हुई थी? तो पृथ्वीराज चौहान से। तो ये राजा पृथ्वीराज चौहान जो थे, इन्होंने ग्यारह सौ इक्यानवे, इलेवन नाइन्टी वन के तराइन के फर्स्ट बैटल में हरा दिया था मोहम्मद गौरी को, ठीक है, इलेवन नाइन्टी वन में। लेकिन इलेवन नाइन्टी टू में क्या हुआ था कि तराइन का दूसरा युद्ध हुआ था, दूसरा बैटल हुआ था, और इस दूसरे लड़ाई में मोहम्मद गौरी ने हरा दिया राजा पृथ्वी चौहान को, पृथ्वीराज चौहान, माफ कीजिए, पृथ्वीराज चौहान को हरा दिया था। तो ग्यारह सौ इक्यानवे में मोहम्मद गौरी को हराया था पृथ्वीराज चौहान ने, और पृथ्वीराज चौहान को किसने हराया था? मोहम्मद गौरी ने। कब? दूसरे बैटल, तराइन बैटल में ग्यारह सौ बानवे में, ठीक है, याद रखना। फिर इसने जो है यहाँ शासन किया और ग्यारह से मतलब ग्यारह सौ बानवे से लेके बारह सौ छः तक इसी का शासन था मोहम्मद गौरी का। किसका शासन था? मोहम्मद गौरी का।
अब जो ये कुतुबुद्दीन ऐबक है, जिसके बारे में अभी बताया था, गुलाम वंश का संस्थापक, इसके बारे में बता दूँ कि ये मोहम्मद गौरी का गवर्नर था। कौन था? गवर्नर। मोहम्मद गौरी यहाँ से छोड़ के चला गया, 1206 में जाने लगा, तो उसने अपनी जो सल्तनत थी वो किसको सौंपी? वो सौंप दी, मतलब अपना जो राज था किसको सौंप दिया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक को। ठीक है, ये पहला तुर्क, पहला गुलाम और साथ ही मोहम्मद गौरी का गवर्नर भी था, इसको सौंपी। अच्छा, वहाँ पे जाके फिर ये अब कहाँ गए मुझे नहीं, मैंने इतना डीप नहीं पढ़ा। बहरहाल मोहम्मद गौरी यहाँ से छोड़ के जब गया और जाने के कुछ दिन के बाद उसकी डेथ हो गई। ठीक, अब 1206 में गुलाम वंश की बाकायदा स्थापना हुई और पहला शासक बना कुतुबुद्दीन ऐबक। इसने क्या क्या बनवाया था? 1206 से 1210 तक इनका ये कुतुबुद्दीन ऐबक का शासन था। शासन क्या, शासनकाल क्या है? तो रूल टाइम है, टाइम ऑफ रूल है 1206 टू 1210 ईस्वी। ठीक है, याद रखना। अब इसने ढाई दिन का झोपड़ा जो अजमेर राजस्थान में है, अच्छा, एक मस्जिद बनवाई थी कुव्वतुल इस्लाम, ये नई दिल्ली में है। और ये किसकी शान में बनवाई थी? तो ये बनवाई थी ख्वाजा कुतुबुद्दीन बा इख्तियार काकी, और इनकी मज़ार शरीफ है मेहरौली में, मेहरौली दिल्ली में। ठीक है, तो इन्होंने मेहरौली में है दिल्ली में ख्वाजा कुतुबुद्दीन बा इख्तियार काकी, और इन्हीं की शान में इन्होंने मस्जिद बनवाई थी कुतुबुद्दीन ने। कौन सी? तो कौन सी बनवाई थी? कुव्वतुल इस्लाम। और ढाई दिन का झोपड़ा हो गया। अच्छा, अब ये बात आती है कुतुब मीनार। कुतुब मीनार की बुनियाद भी डाल दी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। कुतुब मीनार की बुनियाद डाल दी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, यानी कुतुब मीनार को बनवाना शुरू कर दिया। और ये अभी से नहीं, ये मोहम्मद गौरी के शासन के टाइम से शुरू कर दिया था, यानी कि 1195 ईस्वी में कुतुबुद्दीन जब तक गुलाम वंश का शासक भी नहीं बना था, तब उसने कुतुब मीनार की मतलब बन, बुनियाद डालना यानी बनवाना उसको शुरू कर दिया था। लेकिन कुल बेसमेंट ही बना पाया था, सिर्फ बेसमेंट बनाई थी। इसके पांच वो हैं, स्टोरेज हैं, पांच माले हैं, लेकिन सिर्फ बेसमेंट बनवाया था। इसको कंप्लीट किसने करवाया कुतुब मीनार को? तो कंप्लीट करवाया था किसने?
इल्तुतमिश ने। इसके तीन माले बनाए, यानी यानी कि तीन स्टोरेज बना दिए थे, तीन। अच्छा, उसके बाद फिर जो दूसरे मतलब किसी वजह से ये डैमेज हो गया, आक्रमण वाक्रमण और चीज़ों की वजह से, तो फिरोज शाह तुगलक ने इसको रिपेयर भी करवाया और रिपेयर करवाने के साथ साथ यानी रिकंस्ट्रक्ट, क्या कहेंगे, रिकंस्ट्रक्ट करवाया और रीबिल्ड करवाया, ये भी कह सकते हैं रीबिल्ड करवाया, और उसमें दो और स्टोरेज एडिट किए। कितना, कितने, दो और स्टोरेज एडिट किए, जिससे कि ये कुतुब मीनार है अब पाँच स्टोरेज की, यह कुतुब मीनार की पूरी कहानी है। तो कंप्लीट तो कह दिया था इल्तुतमिश ने, लेकिन रीबिल्ड और एडेड, दो स्टोरेज और एडिट किए, किसने किए, वो फिरोज शाह तुगलक ने। ठीक है, ये याद रखना, बिल्कुल भूलना मत, भूलने वाली बात नहीं है, इंपॉर्टेंट सारे पॉइंट्स हैं जो मैं बता रही हूँ यहाँ पर। ठीक, चलें, ये बात हो गई। अब देखिए, ये इसके हवाले से तो इतना ही इम्पोर्टेंट है। और एक क्वेश्चन ये आता है कि कौन सा शासक चौगान खेलते हुए या पोलो खेलते हुए किस शासक की, किस सुल्तान की, सुल्तान कहेंगे कि चौगान, इसका नाम इंग्लिश में क्या कहेंगे इसको, पोलो गेम खेलते हुए डेथ हो गई, तो यही था, कौन था, कुतुबुद्दीन ऐबक। इसने 1210 में पोलो गेम खेलते हुए इसकी हो गई डेथ। ठीक है, याद रखना, भूलना बिल्कुल नहीं है। ठीक, इसके बाद इसका एक बेटा था रुकनुद्दीन, क्या नाम था, नहीं अभी इसका नहीं था वो, इसका जो है गुलाम था, सॉरी माफ करना, इसका गुलाम था, इसका बेटा नहीं, वो इल्तुतमिश का बेटा है, वो आगे बताऊँगी, वो इल्तुतमिश का बेटा रुकनुद्दीन। ठीक है, तो इसका एक गुलाम था इल्तुतमिश, कौन था, गुलाम। ठीक, तो ये गुलाम था इल्तुतमिश, और जो है साथ ही इसका स्लेव भी था, किसका, कुतुबुद्दीन ऐबक का, गुलाम और दामाद। ये ऐसा चांस बहुत कम ही लोगों को मिलता है जो गुलाम भी हो और दामाद भी हो, खैर ये था। ठीक है, तो ये इल्तुतमिश जो था slave and son in law Qutubuddin Aibak का दोनों था, और इसी ने 1210 में शासन को संभाल लिया, और इसी को हम रियल यानी रियल फाउंडर ऑफ दिल्ली सल्तनत कहते हैं। ये क्वेश्चन आता है, ठीक है? अब इल्तुतमिश ने बहुत अच्छे अच्छे काम किए, जैसे कि एक उसमें से ये था कि कुतुब मीनार को कंप्लीट करवाया, ठीक है? कुतुब मीनार को कंप्लीट करवा दिया था, वो तो रीबिल्ड और बाद में एडिट, वो तो बताया आपको, ठीक है? इसके बाद इन, इसने चालीसा या चहलगनी, चालीसा चालीसा या चहलगनी की बुनियाद डाली थी। चालीसा क्या था? जैसे मान लीजिए आज प्रधानमंत्री हैं और फिर इनके बाद अलग अलग डिपार्टमेंट हैं, फाइनेंस डिपार्टमेंट है, डिफेंस है है ना? और ये जिसको आप शिक्षा मंत्रालय कहते हैं एमएचआरडी था, इसी तरीके से बहुत सारे डिपार्टमेंट थे। तो ऐसी चालीस लोगों को सिलेक्ट मुंतखब कर लिया था, चयनित कर लिया था, उनका चयन कर लिया था, जो लेजिस्लेटिव, एग्जीक्यूटिव और जुडिशियल सभी डिसीजंस लेंगे। ये ऐसे लोग थे। क्या एडमिनिस सॉरी हाँ एग्जीक्यूटिव एडमिनिस्ट्रेटिव एक ही होता है। और क्या जुडिशियल और लेजिस्लेटिव तीनों तरह के डिसीज़न लेंगे, इसको चालीसा जो है कहा जाता है और उसको चहलगनी भी। तो कभी कभी क्वेश्चन ये आ जाता है कभी कभी नहीं अक्सर आता है, चालीसा की बुनियाद किसने डाली? इल्तुतमिश ने। लेकिन ये भी पूछ लिया जाता है, चालीसा को खत्म किसने किया था? तो गयासुद्दीन बलवंत ने। गयासुद्दीन बलवंत ये ये भी एक स्लेव था और ये चालीस लोगों में से ही था। तो इसको डर था कि कहीं और बाकी लोग मेरे खिलाफ बगावत ना कर दें, इसलिए इसने ख़त्म कर दिया था। ये इस जो ऐबक रूल है, यानी जो स्लेव रूल है, स्लेव डायनेस्टी है, इसका लास्ट रूलर यही है और इम्पोर्टेंट है, ठीक है? जो इम्पोर्टेंट है मैं वही बता रही हूँ। फिर उसके बाद एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है, सबसे लंबा गुलाम वंश में शासन या गुलाम वंश का सुल्तान कौन था? तो सबसे लंबे शासन करने वाला, सबसे लंबा शासन करने वाला था कौन था? तो ये था इल्तुतमिश। कौन था? इल्तुतमिश। और ये भी पूछ लिया जाता है, एक क्वेश्चन ये भी आ जाता है कि सबसे कम सबसे कम शासन करने वाला गुलाम वंश का शासक यानी सुल्तान कौन था? तो रुकनुद्दीन, जो इल्तुतमिश का बेटा था, जिसके बारे में बताने वाली हूँ, थोड़ा सा बताऊँगी, बस सिर्फ़ इतना ही ज़रूरी है। छः महीने रूल किया था इसने। कितने? छः महीने रूल किया था। ठीक है, याद रखना। कितना? छः महीने रूल किया था। तो सबसे लंबा शासन दो, यानी 1210 से 1230 तक किया था इल्तुतमिश ने, और छह महीने सबसे कम किया था इसके बेटे ने, रुकनुद्दीन। ठीक है, याद रखना, शमसुद्दीन इल्तुतमिश पूरा नाम है। अब ये तो बलवंत को ये डर था तो इसलिए उसने उसको ख़त्म कर दिया था। उसके बारे में बताऊँगी मैं, पढ़ाऊँगी आपको। अच्छा इसके बाद में एक इक्ता सिस्टम की बुनियाद भी दिल्ली सल्तनत में यानी इंट्रोड्यूस करवाया इक्ता सिस्टम को। किसने? इल्तुतमिश ने। किसने? इल्तुतमिश ने। तो इक्ता सिस्टम क्या था? ये इसने आर्मी बना थी, बनाई थी, सेना बनाई थी, ताकि जो इसकी सल्तनत में, ताकि जिसकी जो सल्तनत है यहाँ पर सेना भी हो। तो ये सिविल और आर्मी था एक तरह से, इसके लिए था ये इक्ता सिस्टम। ठीक है, तो इसके काम याद रखने हैं आपको। कुतुब मीनार को भी कंप्लीट करवाया और जो है कुतुब मीनार को कंप्लीट कराने के साथ साथ इसने इक्ता सिस्टम की और चालीसा या चहलगनी की भी बुनियाद डाली। फिर इसकी डेथ हो गई 2030, सॉरी 1230 में, 1230 में डेथ हो गई। और उस, उसके बाद क्या हुआ कि इसकी, इसका ये चाहत थी कि रज़िया सुल्तान जो फर्स्ट मुस्लिम रूलर लेडी हैं अभी तक देखा जाए, यानी पहली महिला शासक मुसलमानों की, मुस्लिम मुस्लिम महिलाओं में पहली शासक कही जाए तो कौन है अभी तक के पीरियड में देखा जाए तो, तो रज़िया सुल्तान। तो इसकी चाहत थी कि रज़िया सुल्तान बने, लेकिन इसकी माँ चाहती थी रज़िया की, यानी इसकी जो बीवी थी किसकी, इल्तुतमिश की, ये चाहती थी कि मेरा बेटा रुकनुद्दीन बने। कौन बने? रुकनुद्दीन। अब ये बात थोड़ी सी मतलब ये पैरल चली कि वो चाहता था ये मेरी बेटी बने आने वाले वक्त मेरे बाद, और उस टाइम तो जो लेडीज़ का बड़ा मुश्किल था, है ना, थोड़ा तब तो समझ सकते हैं आप किस तरह की मेंटेलिटी होगी। तो फिर भी रुकनुद्दीन को बना दिया गया। रुकनुद्दीन अवध की लड़ाई के लिए, मतलब अवध के के योजना बनाने के लिए कि कैसे अवध को उसमें, अवध जो अभी लखनऊ एरिया चल लगता है, तो उसकी लड़ाई के लिए, उसके, उसी के कैसे उसके लिए कुछ किया जा सकता है कि अपने राज में मिलाया जाए, शासन में मिलाया जाए, ऐसे ये सब योजना बनाने के लिए गया था। तो इतने में क्या हुआ, रज़िया सुल्तान ने विद्रोह कर दिया। ठीक है, विद्रोह का मतलब क्या, रज़िया सुल्तान बुर्का वुर्का पहन के एक दिन एक मस्जिद के बाहर बैठ गई और जब जुमा की नमाज़ कंप्लीट हुई तो वहाँ पे रिक्वेस्ट करी कि भाई महिला जो शासक है वो कैसा होना चाहिए और ये और वो बहुत सारी बातें कही, जिससे कि लोगों ने मान लिया किसको। हालाँकि रुकनुद्दीन खुद भी फेवर में इसमें ही था कि रज़िया बने शासक, लेकिन माँ नहीं चाहती थी। ठीक है, खैर तो रज़िया सुल्तान शासक बन गई और रज़िया सुल्तान पहली महिला, मुस्लिम महिला शासक है, ठीक, याद रखना। अब रज़िया सुल्तान की स्टोरी कुछ ख़ास, चार साल का शासन था इनका, रज़िया का, और इसकी कुछ ख़ास वो तो नहीं है मतलब इसके जो कारनामे हैं और हैं भी। पहली, सबसे पहली मेन बात तो ये भी है कि पहली महिला, मुस्लिम महिला शासक थी, लेकिन देखा जाए तो कुछ इतना निर्माणकारी काम नहीं किया था। रज़िया सुल्तान, अल्तुनिया और याकूत, ये तीन लोगों के मिला के एक ट्रायंगुलर लव स्टोरी इनकी चली, ठीक है? यानी इनकी एक प्रेम कहानी रही। कैसी? ट्रायंगुलर। ट्रायंगुलर कैसी? कि जब बचपन था रज़िया सुल्तान का तो बचपन की यानी इसकी पहली मोहब्बत कौन था? अल्तुनिया। ये भटिंडा पंजाब का गवर्नर था, अल्तुनिया। लेकिन इसने बहुत हेल्प किया रज़िया सुल्तान को रानी बनाने में या शासक बनाने में हेल्प की, ठीक है। लेकिन क्या हुआ, जब रज़िया सुल्तान अपनी जवानी में आई और जब ये रानी बन गई तो इन्होंने <clears throat> अपने फ्रेंड सर्किल में रख दिया किसको? अल्तुनिया को। अल्तुनिया को बहुत बुरा लगा क्योंकि एक दूसरे को पसंद करते थे और बहुत बहुत मोहब्बत करते थे एक दूसरे से, बहुत मोहब्बत। और रज़िया जब मतलब अल्तुनिया को छोड़ दिया तो रज़िया का जो एफेयर था वो किससे चल गया? एफेयर चला इनका याकूत से। याकूत ये भी एक, ये बहुत सपोर्टेड था, बहुत डिवोटेड था ये रज़िया के लिए, लेकिन अल्तुनिया ने भी रज़िया का बहुत साथ दिया था। अब उसे जब थोड़ी सी भनक पड़ गई अल्तुनिया को, ये भटिंडा पंजाब का गवर्नर बताया था अभी, तो जब इसको भनक पड़ गई कि याकूत से इसका इनका अफेयर चल रहा है रज़िया का, उसे ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुआ, बिल्कुल भी सहन नहीं हुआ और उसने सोच लिया कि मुझे रज़िया सुल्तान पर आक्रमण करना है। उसने सोच लिया, क्यों? क्योंकि उसे याकूत को मार देना था, है ना। जब तक तो थोड़ी बहुत बात दबी रही कि भाई चलो फ्रेंड सर्कल में डाल दिया, लेकिन रज़िया किसी और से शादी करे उसे छोड़ के, ये उसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुआ, बिल्कुल भी नहीं हुआ। उसने क्या किया, उसने फ़ौरन रज़िया पे एक हमला किया और याकूत को मार दिया, ठीक है।
और याकूत को मारने के बाद बंदी बना के रजिया को कहाँ ले गया? भटिंडा, पंजाब। कौन ले गया? अल्तुनिया। और अल्तुनिया ने दो शर्तें रखी हैं उसके सामने, रजिया सुल्तान के सामने। क्या रखा कि या तो आजीवन यानी full life, end of the life jail में सड़ोगी या फिर मुझसे शादी करोगी। दो काम में से एक, मतलब दो रास्तों में से एक अपनाना है। नहीं करती हो, नहीं मुझे अपनाती हो तो जेल में रहना है पूरी उम्र, और अदरवाइज़ मुझे अपनाना पड़ेगा क्योंकि मेरी पहली मोहब्बत है, हो तुम। और ये सब उसने रज़िया को कहा तो रज़िया ने क्या करा, रज़िया ने सोचा चलो शादी कर ली जाए, शादी ठीक है जेल में रहने से, तो उसने शादी कर ली अल्तुनिया से। उस तरह उसकी बड़ी मतलब उसकी जो मोहब्बत है कामयाब हो गई अल्तुनिया की, और वो बहुत खुश हो गया कि भाई अब तो रज़िया सुल्तान मिल गई, ठीक है, अब उसकी बीवी बन गई, तो सब कुछ सब मतलब बस अब उसकी तो कम सक्सेस ही थी, वरना कहाँ बचपन की मोहब्बत डूबी जा रही थी। याकूत आ गया था बीच में, उसको तो मार दिया, ख़त्म कर दिया उसको तो। तो खैर अब रज़िया ने शादी कर ली। शादी के बाद दोनों आने लगे यहाँ दिल्ली वापस। अच्छा, इल्तुतमिश का सबसे इम्पोर्टेंट कारनामा और क्या था कि इसने लाहौर से कैपिटल को दिल्ली शिफ्ट किया था। आपको बताया था मैंने question, real founder of Delhi सल्तनत, ठीक है, तो ये भी याद रखना उसका। अच्छा, रज़िया और अल्तुनिया कहाँ आने लगे? कैथल। लोगों ने क्या करा, लोग पसंद तो बहुत करते थे रज़िया सुल्तान को, लेकिन ये कि खुल के उसका साथ नहीं दे पाते थे, सहयोग नहीं कर पाते थे। तो उन्होंने क्या करा, रज़िया सुल्तान और अल्तुनिया को कैथल में मरवा दिया। कैथल हरियाणा के पास एक जगह है, वहीं पे वो आके रुकी, बहुत सेवर में सजी धजी एक दुल्हन थी, और दोनों को सो रही थे, दोनों सो रहे थे या जो भी कर रहे हो। बहरहाल मुझे तो ये भी यही मालूम है कि बार कैथल में जो मैंने पढ़ा है कि कैथल में दोनों रात में आके रुके कहीं पे और उसके खिलाफ, उन दोनों के खिलाफ साजिश की। उसके तीन भाई थे, जिसमें से एक की बात तो हो गई रुकनुद्दीन की, और उसकी डेथ भी हो गई थी जब रज़िया सुल्तान बन गई थी तो। लेकिन और भी थे, एक उनमें से एक था बहराम शाह। बहराम शाह ने साजिश की और इन दोनों को मरवा दिया <clears throat> मरवा दिया, ख़त्म मामला। उसके बाद बहराम शाह शासक बना, पर ये इम्पोर्टेंट नहीं है। इम्पोर्टेंट क्या है? इम्पोर्टेंट है गयासुद्दीन, वो हाँ ठीक है, गयासुद्दीन बलवंत, इसके बारे में पढ़ाऊँगी मैं आपको, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में। अच्छा एक क्वेश्चन ये भी आता है, इसी बस गुलाम वंश का एक करेंगे, इसके बाद हम खिलजी वंश को लेंगे और उसमें सिर्फ अलाउद्दीन खिलजी को करवाऊँगी, क्योंकि वही मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से, ठीक है। तो अलाउद्दीन खिलजी, इसलिए खिलजी डायनेस्टी पढ़ाऊँगी और गुलाम वंश के एक शासक को पढ़ाऊँगी, गयासुद्दीन बलवंत को, याद रखना, ठीक है। ये लास्ट इंपॉर्टेंट रूलर है स्लेव डायनेस्टी का। किसका? स्लेव डायनेस्टी का, डायनेस्टी का। अच्छा एक क्वेश्चन ये भी आता है कि सबसे लंबा शासन दिल्ली सल्तनत में किस, ये किन, किस सल्तनत ने किया? क्या क्वेश्चन आता है? दिल्ली सल्तनत में सबसे लंबा शासनकाल किस सल्तनत का था? तो तुगलक वंश का। किस वंश का था? तुगलक वंश। 94 इयर्स रूल किया था इन्होंने, 94 इयर्स, जिसमें से एक ने तो बेड़ा ही गर्क कर दिया, क्या? मोहम्मद बिन तुगलक। सबसे गलत गलत डिसीजन लिए और बहुत लॉस उठाया, इसके बारे में पढ़ेंगे आगे। और उसमें एक 84, अच्छा इन्होंने कितना किया था? 1206 से 1290 गुलाम वंश ने। तो इनका जो रूल, रूलर टाइम है, टाइम ऑफ द रूल है, वो कितना है? वो 84 ईयर्स। और पूछा जाएगा, पूछा जाएगा कि सबसे शॉर्ट टाइम रूल किसने किया दिल्ली सल्तनत में, किस वंश ने किया? तो शॉर्ट टाइम रूल पूछा जाएगा तो खिलजी डायनेस्टी ने, यानी खिलजी वंश ने ओनली थर्टी ईयर्स रूल किया था। कितना? थर्टी ईयर्स। तो अब हम गुलाम वंश के एक लास्ट रूलर को पढ़ेंगे, किसको? गयासुद्दीन बलवंत को, और उसके बाद करेंगे ख़त्म कहानी इसकी, और उसके बाद हम जाएँगे खिलजी डायनेस्टी पर, उसके बाद पढ़ेंगे सैयद, हाँ खिलजी के बाद तुगलक, और तुगलक के बाद सैयद, और सैयद के बाद लोधी। तो ये सही क्रम है, गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोधी वंश। और इस पे करूँगी मैं सेपरेट सेपरेट वीडियो, इंशाअल्लाह पंद्रह दिन के अंदर इसको निपटा दूँगी, है ना। एक दिन गैप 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 करके बनाई तो करंट अफेयर भी तो पढ़ाना पड़ता है ना, अब आज का कल पढ़ाना पड़ेगा। तो ये करेंगे और उसके बाद जल्दी से पढ़ेंगे मुग़ल एम्पायर को। मुग़ल जो मुग़ल एम्परर थे उनका जो मुग़ल एम्पायर का जो इस्टेब्लिशमेंट है वो कब हुआ था? फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स में, ठीक। चलिए तो आज के लिए इतना ही, लेकिन ये वीडियो लगा कैसा मुझे ज़रूर बताएँ, और होली ओकेजन प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि मैं जो आपके लिए बहुत मेहनत से कंटेंट बना रही हूँ आपको मिले और किसी भी वीडियो को मिस ना करें। कंप्लीट और रोज़ाना हर वीडियो को वॉच करें, जिससे कि आपका सिलेबस सारा का सारा रेगुलर कवर हो और मेरी मेहनत और कंटेंट क्वालिटी पसंद आए, क्योंकि आपके लिए बहुत हेल्पफुल है तो प्लीज़ like comment ज़रूर करें और जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप हैं वहाँ शेयर ज़रूर करें। तो take care of yourself. Okay guys, thanks for watching.
Audio Lab.